अखलेश यादव का एक वीडियो खूब चर्चाम में हा गया दरसल इस वीडियो में अखलेश यादव गेट फांद कर अंदर घुस्ते हुए दिखाए दिये जिसके बाद से अखलेश यादव का ये वीडियो खूब सुर्ख्यों में आया यूपी की राजधानी लखनओं के जेपी नारायन इंटरनेशनल सेंटर यानी जेपी एनाइसी के गेट पर सपा कारे करता धरने पर बैठ गए मौके पर खुद सपा मुक्या खलेश यादव मौजूद थे दरसल लोक नाइक जेप्रकाश नारायन के जोहनती पर अखलेश यादव को उन्हें श्रधांजली देने जाना था लेकिन सपा मुक्या को अंदर नहीं जाने दिया गया ऐसे में जेपी एनाइसी का गेट बंध होने पर अखलेश यादव ने को एक तरकीब आई और उन्होंने गेट फांदना शुरू कर दिया तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से अखलेश यादव गेट फांद कर अंदर दाखिल होए और जैप्रकाश नारायन की मूर्ती पर माल्यार पन किया बताया जा रहा है LDN देश शाम ही गेट पर ताला लगा दिया था गेट फांद कर कोई ना जा पाए इसके लिए लोहे की चादर की दिवार भी लगाई गई थी LDN ने सुरक्षा कारणू की वज़े से अखलेश को JPNIC में जैप्रकाश की प्रतिमा पर माल्यार पन कारिक्रम की अनुमती नहीं दे थी इसके विरोद में बड़ी संख्या में सपाकारे करता धरने पर बैठ गए वहीं JPNIC के बाहर भारी संख्या में पुलिस फोर्स तैनात कर दिया गया इस बीच मौके पर अखलेश यादव पहुँच गए और गेट फांद कर JPNIC के अंदर चले गए अफरात अफरी के माहौल के बीच लखनओ का सियासी पारा हाई हो गया इस मामले को लेकर समाजवादी पार्टी ने यूपी सरकार पनिशाना साधा पार्टी ने एक्सपर लिखा बाचपा सरकार द्वारा लोक नायक जय प्रकाश नारायन जी की जहनती पर उनके नाम पर बने JPNIC पर ताला लगाना अत्यंत निंदन ये है पहले तो इस नाकारा सरकार ने लखनओ में बने JPNIC जैसे विकास कारे को बरबाद किया अब उनके प्रतिमा पर मालयार पर ना करने देना महा पुरिशों के विरुद्ध विचार धारा को दर्शाता है बेहद शर्मनार फिलाल अखलेश यादब का ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर खूब भूम रहा है जिसमें अखलेश यादब दीवार फांद कर अंदर जाते हुए दिख रहे हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें आमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूले ताकि हर खबर हो आपके घर आमरुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर